Good evening friends, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके साथ एक बहुत ही अमेजिंग ऐसा डीआईवाई share कर रही हूँ जो बालों को झड़ने से तुरंत ही रोकेगा। फर्स्ट एप्लीकेशन में ही मैं गारंटी देती हूँ कि इसका असर आपको दिखेगा। बहुत ही अलग तरीके का है, दो रेमेडीज़ है, दोनों भी हमें एक साथ ही यूज़ करनी है। कैसे यूज़ करनी है, क्या करना है, मैं वीडियो में दिखाऊँ बताऊँगी। प्लीज़ अच्छी तरह से वॉच करें। ये प्रोटीन से भरपूर है जो हम मास्क बना रहे हैं और हमारे बाल तो खास प्रोटीन के ही बने होते हैं। तो इस रेमेडी को आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें और फिर मुझे ज़रूर बताएं इसका रिज़ल्ट आपको क्या मिला। अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कि इस रेमेडी को हम कैसे बनाएंगे और कैसे लगाएंगे। सबसे पहले हमें ये रेमेडी रात में इस पानी लेना है ग्लास में, ठीक है। पूरा ग्लास नहीं भरना है, थोड़ा सा कम लिया है मैंने, लगभग डेढ़ कप के जितना पानी लेना है और उसमें डालने हैं दो बड़े चम्मच फेनुग्रीक सीड, जिसे मेथी दाना भी कहा जाता है। ट्रस्ट मी, मेथी दाना आपके बालों को झड़ने से तुरंत ही रोकता है। और आज मैं जिस तरह बता रही हूँ, जो बता रही हूँ वो अगर आप करोगे तो अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा। मेथी दाना हम दो बड़े चम्मच डालेंगे और इसे रात भर ढककर छोड़ देंगे। मेथी दाना को हमें अच्छी तरह से फुलाना है। सुबह देखेंगे तो मेथी दाना बहुत ही अच्छी तरह से फूल जाएगा और जो पानी का कलर है बिल्कुल येलो हो जाएगा। हम पानी को अलग करेंगे, पानी को आप फ्रिज में रख दें, हमें आगे चाहिए। और हम मेथी दाना को इस तरह छन्नी में डालेंगे और एक घंटा छन्नी में ही पहले रख दें, ठीक है। उसके बाद किसी कंटेनर में इस मेथी दाना को हमें शिफ्ट करना है। कोई ऐसा बड़ा हो, बहुत छोटा ना हो कंटेनर, क्योंकि हमें इसे रखना है अभी, ठीक है। हमें मेथी दाना को अंकुरित करना है, एक तरह से कहा जा सकता है। इसे ढकना है, पर इसे टाइट बिल्कुल ढक्कन नहीं लगाना है। जैसे हम प्लेट रखते हैं ऊपर वैसे रखना है। ये देखिए लगभग 24 आवर्स में, उससे भी कम, क्योंकि अभी गर्मी है, 12 घंटे में ही ये अंकुरित हो जाएगा। पर अगर आपके यहाँ गर्मी कम है तो 24 आवर्स ये ख़राब नहीं होगा। इस तरह से बिल्कुल अंकुरित, और ये मैजिकल करता है हमारे बालों पर। जब इस तरह से अंकुरित हो जाता है तो इसमें प्रोटीन की मात्रा और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब हम इसे डालेंगे एक ग्राइंडर जार में। पानी को मैंने अभी साइड में रखा है और अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक लीफ aloevera की, लगभग तीन बड़े चम्मच हमें चाहिए aloevera gel. इसका ग्रीन पार्ट आपको रात भर इस तरह उल्टा रखना है, उसे उसका ग्रीन पार्ट पूरी तरह से निकालना है aloevera gel का। उसके बाद इसे बहुत ही अच्छी तरह से वॉश करना है, ठीक है। और फिर मैंने इस aloevera को इसमें डाल दिया है। aloevera में विटामिन ए, सी, ई हर वो चीज़ है जो हमारे बालों और चेहरे को चाहिए। एक वरदान है ये हमारे चेहरे और बालों के लिए। और अब हम इसमें डालेंगे लगभग तीन बड़े चम्मच दही, मतलब कर्ड के, ठीक है। घर में बनी हुई तो बेस्ट है, अगर आपको दही सूट नहीं करती है तो आप उसके बदले कोकोनट मिल्क ले सकते हैं। दही बालों को कंडीशनिंग करती है, बालों को झड़ने से तुरंत ही रोकती है। अगर आप दही भी नहीं डालना चाहते और कोकोनट मिल्क भी नहीं डालना चाहते तो आप जो ये पानी है इसमें से थोड़ा सा बिल्कुल पानी डालें, क्योंकि मैं इसमें पानी नहीं डालूँगी, क्योंकि दही में भी पानी है और aloevera gel भी लिक्विड ही हो जाती है ग्राइंड करने के बाद। अब हम सब चीज़ों को अच्छी तरह से ग्राइंड करके छान लेंगे। इस तरह देखिए वेस्टेज भी बिल्कुल भी नहीं होता है। इस तरह मैंने अच्छी तरह से इसे छान लिया। ये बालों में चिपकेगा भी बिल्कुल नहीं और रिज़ल्ट भी इतना अमेजिंग है ना कि आप इसे यूज़ करोगे तो सच में खुश हो जाओगे। और फिर अब हम इसमें ज़्यादा, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डालेंगे क्योंकि हमने aloevera gel भी डाली है और दही भी डाली है। तो मैं यहाँ पर ऐड करेंगे दो विटामिन ई के कैप्सूल्स। विटामिन ई बालों को झड़ने से रोकता है, बालों को हाइड्रेशन देता है। उसके बाद डालेंगे एक चम्मच castor oil. जिसे मैंने हमेशा कहा है कि अगर बाल पतले हैं, उन्हें मोटा करना है तो castor oil का यूज़ ज़रूर से ज़रूर करें, ठीक है। castor oil डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब इसे कैसे लगाना है वो हम बाद में देखते हैं, पहले हम दूसरी जो रेमेडी है वो तैयार कर लेते हैं। अब जो ये पानी था इसमें हमें डालना है अपना शैम्पू। प्लीज़ कोई माइल्ड शैम्पू ही यूज़ करें, ठीक है। बहुत ज़्यादा हार्ड शैम्पू अपने स्कैल्प पे न लगाएं क्योंकि उसमें बहुत ही ज़्यादा केमिकल्स होते हैं। और अब डालेंगे इसमें आधा चम्मच aloevera gel. मैंने यहाँ पर रेडीमेड aloevera gel ही ली है क्योंकि हमें बहुत ही कम क्वांटिटी में बिल्कुल आधा चम्मच ही चाहिए। अब अच्छी तरह से मिक्स करें, ठीक है। अब हमें लगाना कैसे है वो चलिए, ये भी इम्पोर्टेंट है। हमें पहले जो हमने मास्क बनाया था इसे अच्छी तरह से अपने बालों से, जड़ों से लेके तो सिरों तक, सिरों में अच्छी तरह से बिल्कुल लगाना है। इन दोनों रेमेडीज़ को आपको एक साथ ही यूज़ करना है। और जो हमने मास्क बनाया था पहले उसे अच्छी तरह से जड़ों से लेके तो सिरों तक लगाएं। डेढ़ से दो घंटा कम से कम रखें। शावर कैप ज़रूर पहन लें क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो जाए तो फिर धोने में प्रॉब्लम होता है, ठीक है। और फिर अच्छी तरह से जब ड्राई हो जाए, डेढ़ से दो घंटा रखें, तीन घंटा रखें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये चीज़ें सिर्फ और सिर्फ फ़ायदा ही करती है, नुकसान बिल्कुल भी नहीं करती है। उसके बाद जब आप शैम्पू करोगे तो आप ये शैम्पू यूज़ करोगे बेस्ट रिजल्ट्स के लिए, ठीक है। तो इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें। Thanks for watching. चलिए फिर मिलते हैं किसी दूसरे अच्छे से वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।